आपके अपने YouTube channel ABC Bhandara पर स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप देखेंगे GK GS के 50 अति महत्वपूर्ण वन लाइनर प्रश्न उत्तर जो किसी भी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं। जब लोहे के कील को जंग लग जाए तो कील का वजन बढ़ता है। सभी अम्लों के लिए सामान्य तत्व है हाइड्रोजन। कांस्य के मुख्य संघटक है तांबा तथा टीन। सोडियम तत्व का प्रतीक है Na। Television का आविष्कारक थे J.L. Beard. मानव शरीर में सबसे लंबी और शक्तिशाली हड्डियां पाई जाती है जांघ में। विद्युत लैंप के आविष्कारक है थॉमस अल्वा एडिसन। सामान्य वार्तालाप की ऊंची आवाज है 60 डेसिबल। पानी की स्थायी कठोरता दूर की जा सकती है पोटेशियम परमैंगनेट को डालकर। विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक है चांदी। लोहा का शुद्धतम रूप है पिटवा लोहा। पीतल हवा में किस गैस की उपस्थिति के कारण बदरंग हो जाता है? ऑक्सीजन। ठोस से सीधे वाष्प अवस्था में पदार्थ के रूपांतरण को कहा जाता है ऊर्ध्वपातन। ध्वनि की पिच का फ्रीक्वेंसी के मापने की इकाई है डेसिबल। बार किसकी इकाई है? वायुमंडलीय दाब का। मानचित्र के समान तापमान वाली जगहों को संयुक्त करने वाली काल्पनिक रेखाओं को कहा जाता है आइसोथर्म। कोशिका झिल्ली पाई जाती है पादप एवं पशु कोशिका दोनों में। आनुवंशिकता की इकाई है जीन। आनुवंशिकता के नियम की खोज की है ग्रेगरी मेंडल ने। रक्त में लौह की कमी को कहते हैं अनीमिया। निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? अवतल लेंस का। मानव शरीर के किस भाग में हाइपोथैलेमस होता है? मस्तिष्क। मानव शरीर में सबसे बड़ी धमनी है महाधमनी। सौर प्रणाली में सबसे बड़ा प्राकृतिक उपग्रह है गैनीमेड। गुरुत्वाकर्षण के ब्रह्मांडलीय नियम के आविष्कारक है न्यूटन। हर क्रिया की समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है, यह है न्यूटन के गति के तृतीय नियम के अनुसार। H2O को आमतौर पर जाना जाता है जल। सूर्य को प्रमुख रूप से ऊर्जा किस प्रक्रिया से मिलती है? सम्मिलन। किसी रासायनिक प्रतिक्रिया के दौरान अणुओं के बीच किस कण का आदान प्रदान होता है? इलेक्ट्रॉन। कौन सा एंजाइम प्रोटीनों को अमीनो अम्ल में परिवर्तित करता है? पेप्सिन। आग से पानी को गर्म करना क्या है? ऊष्मा का संवहन। क्रायोजेनिक इंजनों का अनुप्रयोग कहाँ किया जाता है? रॉकेट टेक्नोलॉजी में। सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह है शुक्र। मानव रक्त का रंग लाल क्यों होता है? हीमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण लाल ग्रह कहा जाता है मंगल ग्रह को।
एक प्रकार का दृष्टि दोष जिसमें एक व्यक्ति दूर की वस्तु को देख सकता है परंतु नजदीक की वस्तु को साफ साफ नहीं देख सकता कहलाता है हाइपरमेट्रोपिया। शरीर के किस अंग में आयोडीन संचित रहता है? थायराइड ग्रंथि में। किस शर्करा की यथेष्ट मात्रा रक्त में विद्यमान रहता है? ग्लूकोज। सूर्य प्रकाश से शरीर को कौन सी विटामिन मिलती है? Vitamin D. मलेरिया संबंधी है ज्वार से। रक्त शर्करा स्तर को नियंत्रित करने वाला हार्मोन है इंसुलिन। कवक से प्राप्त उपयोगी उत्पाद क्या है? पेनिसिलिन। शरीर में श्वेत रक्त कणों का मुख्य कार्य है रोगों के विरुद्ध शरीर का रक्षण करना। किसी वृक्ष की आयु किस प्रकार मालूम की जाती है? वार्षिक बलयों की संख्या द्वारा। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग करके मोटा के प्लास्टर का निर्माण किया जाता है, इसे किस नाम से जाना जाता है? चूना जल। प्रकाश संश्लेषण में सहायक पत्तियों के हरे पदार्थ को क्या कहते हैं? क्लोरोफिल। विद्युत का सबसे अच्छा चालक है चांदी। लोलक का संचालन क्या कहलाता है? दोलन गति। डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? अल्फ्रेड नोबेल ने। अम्ल एक पदार्थ है जो स्वाद में होता है खट्टा। सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह है वरुण नेपच्यून।